तो अब लिखेंगे आप फॉस्फीन के उपयोग, फॉस्फीन के उपयोग अभी हम पढ़ेंगे। फॉस्फीन के उपयोग, फॉस्फीन के उपयोग जिसमें क्या क्या है। पहला पॉइंट क्या लिखेंगे? पहला पॉइंट लिखेंगे कि फॉस्फीन के स्वतः स्फूर्त दहन का, फॉस्फीन के स्वतः स्फूर्त दहन का, स्वतः स्फूर्त दहन का तकनीकी रूप से, तकनीकी रूप से उपयोग होम्स सिग्नलों में किया जाता है। होम्स सिग्नलों में किया जाता है। दूसरा point, calcium carbide, calcium carbide तथा कैल्शियम फॉस्फाइड, तथा कैल्शियम फॉस्फाइड के पात्रों को छेदित करके, के पात्रों को छेदित करके समुद्र में फेंक दिया जाता है। समुद्र में फेंक दिया जाता है। फुल स्टॉप नहीं लिखेंगे, जिससे जिससे गैसें उत्पन्न होती है, जिससे गैसें उत्पन्न होती है, जलती है और संकेत के रूप में, और संकेत के रूप में कार्य करती है, कार्य करती है। तीसरा पॉइंट, यह धूम पट में भी प्रयुक्त होती है। यह धूमपट में भी प्रयुक्त होती है। यह धूमपट में भी प्रयुक्त होती है। पहले तो इसको लिखेंगे, एनसीईआरटी इतना लिखा है तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें बन जाता है, क्योंकि बहुत सारे कंपाउंड का नाम दिया हुआ है पी ब्लॉक में, तो किसी से किसी का पूछा जा सकता है। कैसे पूछा जा सकता है इसके बारे में बताएँगे हम आपको अभी कि फॉस्फीन से संबंधित प्रश्न क्या पूछा जा सकता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ सकता है कि स्वतः स्फूर्त दहन का तकनीकी रूप से उपयोग किसका होता है, तो आंसर हो जाएगा फॉस्फीन का होता है। किसमें होता है, तो होम्स सिग्नलों में होता है। होम्स सिग्नलों में किसका प्रयोग होता है, तो आप बताएँगे कि फॉस्फीन का होता है। यह कैसे जलता है, तो स्वतः यह जलते रहता है। बहुत ही बेहतरीन चीज है।
समुद्र के बीचों बीच अगर जहाज को प्रॉब्लम होती है कि समुद्र के नीचे में बहुत सारा पहाड़ है और पठार है, अगर बड़ा बड़ा जहाज समुद्र में जाकर दिखेगा नहीं, पानी के नीचे अगर पहाड़ छिपा हुआ रहेगा तो जहाज एक्सीडेंट कर सकता है। इसीलिए उसके सिलेंडर में यह भर दिया जाता है और वह जलते रहता है दिन और रात, ताकि जो जितने भी जहाज वाले हैं उनको पता चले कि होम सिग्नल कहां कहां पर है। ऐसे तो अभी जीपीएस लगा हुआ रहता है, लेकिन अभी भी होम सिग्नल का प्रयोग किया जाता है और उसमें फॉस्फीन गैस का बहुत ही बड़ा योगदान है। दूसरा पॉइंट है कि कैल्शियम कार्बाइड, पहला है कैल्शियम कार्बाइड और दूसरा है कैल्शियम फॉस्फाइड। अभी तुरंत पढ़े हैं कैल्शियम फॉस्फाइड, पहला कैल्शियम कार्बाइड और दूसरा कैल्शियम फास्फाइड के पात्रों को छेदित करके उसमें छेद कर दिया जाता है और समुद्र में फेंक दिया जाता है, जिससे क्या निकलती है तो जिससे गैस उत्पन्न होती है और वह जलती है। गैस उत्पन्न होगा और जलेगा, और किसके रूप में उसका प्रयोग किया जाता है तो संकेत के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछेगा कि किसके किसके पात्रों को छेदित किया जाता है, तो पहला कैल्शियम कार्बाइड, दूसरा कैल्शियम फॉस्फाइड के पात्रों को छेद करके, उसको छेद करके समुद्र में फेंक दिया जाता है और बताया जाता है संकेत के रूप में, उससे गैस निकलेगा और वह ऑटोमेटिक जलते रहेगा, उसमें माचिस लगाने की जरूरत नहीं है। यह धूमपट में भी यूज होता है, जहां देखते होंगे धुआं का प्रयोग करना है, देखते होंगे फिल्म इंडस्ट्री में उजला उजला धुआं कहीं देखे हैं, नाटक उटक में भी प्रयोग किया जाता है, तो उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो देखिए क्या होता है फॉस्फीन में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में एक तो आपको दो नंबर का डायरेक्ट पूछ सकता है कि फॉस्फीन के उपयोग लिखें, फॉस्फीन के उपयोग लिखें तो यहां से यहां तक लिखना है, जितना याद हो सकता है उतना तक लिखना है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ सकता है कि फॉस्फीन कौन ऐसा है जो कि ऑटोमेटिक दहन होते रहता है या होम्स सिग्नलों में प्रयोग होता है, तो बताइएगा फॉस्फीन। उसमें किसके पात्रों को छेद कर दिया जाता है, तो कैल्शियम कार्बाइड और कैल्शियम फॉस्फाइड के पात्रों को छेदित करके कहां फेंका जाता है, तो समुद्र में फेंका जाता है। उसे क्या निकलेगा, तो गैस उत्पन्न होगा। गैस उत्पन्न होने के बाद वह क्या होता है, तो जलता है। और किस रूप में उसका प्रयोग होता है, तो संकेत रूप में होता है। अगला किस में है, तो धूमपट में भी प्रयोग होता है। तो हम पूछते जाएंगे, आप बताते जाएंगे और हम मिटाते भी जाएंगे कि कौन किसका हम उपयोग अभी पढ़ रहे हैं, फास्फीन का उपयोग। फास्फीन के उपयोग कैसा दहन होता है?
स्वतः
स्वतः दहन होता है। कौन से रूप में इसका उपयोग होता है? तकनीकी रूप में। कौन से सिग्नल में? होम्स सिग्नल में इसका प्रयोग होता है। किसके पात्रों को छेदित किया जाता है? पहला।
कैल्शियम कार्बाइड
दूसरा इसको
कैल्शियम फास्फाइड
फास्फाइड के अथी को क्या करते हैं? तो छेद कर देते हैं। इसको कहाँ फेंक दिया जाता है? तो समुद्र में फेंक दिया जाता है, जिससे क्या चीज उत्पन्न होता है?
गैस
गैस उत्पन्न होता है। यह क्या होता है? तो जलता है। और क्या के रूप में काम करता है?
के रूप में
संकेत के रूप में काम करता है। तीसरा, यह धूमपट के भी रूप में क्या होता है?
प्रयुक्त
प्रयोग होता है। तो हम अभी आपको पूछा जाएगा फॉस्फीन के उपयोग। तो फास्फीन के उपयोग में पहला पॉइंट क्या लिखेंगे?
फास्फीन स्वतः दहन का
फॉस्फीन जो है सो स्वतः स्फूर्त होकर जलने वाली होती है, यही ना। इसका जो होम्स सिग्नल में इसका प्रयोग होता है। कैल्शियम कार्बाइड और दूसरा
कैल्शियम फास्फाइड
कैल्शियम फास्फाइड के पात्रों में क्या किया जाता है? छेद कर दिया जाता है। कहां फेंक दिया जाता है?
समुद्र
समुद्र में फेंक दिया जाता है। उसमें उस छेद से क्या निकलता है?
गैस
गैस निकलता है। वह क्या होता है? गैस
जलती है।
जलते रहता है। किस रूप में उसका प्रयोग करते हैं?
संकेत के रूप
संकेत के रूप में प्रयोग करते हैं। तीसरा पॉइंट क्या है?
यह धूमपट में भी।
या धूमपट में भी प्रयोग में लाया जाता है। तो अगर दो नंबर का प्रश्न पूछ दिया जाए कि फॉस्फीन का उपयोग बताएं, या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इससे किसी तरह का अगर पूछा जाएगा, तो आप इन प्रश्नों को फॉस्फीन से संबंधित कि हम उसका हम कैसे बना सकते हैं, उसके गुण क्या हैं, उसके उपयोग क्या हैं, तो तीनों पॉइंट को एक बार फिर से आप वीडियो देख लेंगे बाद में और उसको सुनकर उसको याद करने की कोशिश करेंगे। तो thank you for doing live classes from Patna.